नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। आज मैं आपको लौंग से मिलने वाले कुछ फ़ायदों के बारे में बताने वाली हूँ। इस छोटी सी जड़ी बूटी का उपयोग करके दोस्तों, ये जो होती है वो ना सिर्फ आपकी खाने में सुगंधित महक लाती है, बल्कि इसके पौष्टिक गुण आपकी सेहत में भी सुधार लाते हैं। लौंग और उसका जो तेल होता है वो एंटीऑक्सीडेंट, कवकरोधी, जीवाणुरोधी, एंटीवायरल, एंटीसेप्टिक, एंटी इन्फ्लामेटरी और एनाल्जेसिक जैसे उत्तम गुणों से समृद्ध होता है। इसके अलावा दोस्तों, इसमें जो सबसे महत्वपूर्ण चीज़ होती है वो होती है यूजेनॉल। इसके अलावा पोटेशियम, सोडियम, फास्फोरस, लोहा, मैग्नीज, आहार fibre, iodine, vitamin K, C, omega three fatty acid, calcium और मैग्नीशियम आदि का भी लौंग जो होती है वो एक प्रचुर स्रोत मानी जाती है। तो चलिए दोस्तों, आज मैं आपको बताती हूँ कि आपको इसका सेवन करने से क्या-क्या फ़ायदे मिल सकते हैं। इसकी जानकारी जानने से पहले सबसे पहले तो एक निवेदन उन लोगों से करना चाहूँगी जो आज पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं। कृपया सब्सक्राइब का बटन दबाकर हमारी सदस्यता को ज़रूर ले लें ताकि आप हमसे जुड़े रहें, हमारे द्वारा दी गई जानकारी को रोज़ देख पाएँ और उनसे फ़ायदा भी उठा सकें। दोस्तों, जैसे अगर आपको हिचकी आ रही है, वो बंद नहीं हो रही है, तो आप इसके लिए लौंग का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये बहुत ही सरल भी है। इसे इस्तेमाल करने के लिए दो लौंग चबाकर गर्म पानी पी लीजिए दोस्तों, इससे हिचकी बंद हो जाती है। दोस्तों, यदि आपके पास गर्म पानी नहीं है तो आप लौंग को मुंह में रखकर धीरे-धीरे चूसते रहिए, इससे भी हिचकी आना बंद हो जाती है। इसके अलावा दोस्तों, अगर आपको आपका जो ज़ुकाम का पानी है वो रुक कर सर दर्द हो रहा है आपको, मतलब अगर आपको ऐसा लग रहा है कि मानो ज़ुकाम का पानी रुक गया है जिसके कारण नाक बंद हो रही है, पानी का स्राव रुक गया है, साइनस हो गया है, तो इसके लिए आप लौंग का कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं वो मैं आपको बताती हूँ। इसके लिए तुलसी के सूखे हुए पत्ते पंद्रह, चार लौंग, दोनों पर ज़रा सा घी लगाकर आग पर डालकर धुआं जो है ना वो नाक से सूंघे दोस्तों। इससे क्या होगा कि रुका हुआ पानी का स्राव आरंभ हो जाएगा और सर दर्द जो हो रहा है वो भी ठीक हो जाएगा। तो आप इसको ज़रूर से ज़रूर करके देखिए। दोस्तों, जब आपका स्राव आरंभ हो जाए तो सूंघना बंद कर दीजिएगा।
तो दोस्तों, आपको हमारे द्वारा दी गई यह जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और आपको आज की जानकारी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। अपना कीमती समय देने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।